यूट्यूब ऐप पर घंटी बजाओ और Khabrain Abhi Tak की हर खबर की अपडेट पाओ।
नमस्कार, आप देख रहे हैं Khabrain Abhi Tak. मैं हूं आपके साथ नेहा वालिया। रुक करेंगे खबरों का। JammuKashmir के अनंतनाग में सेना और आतंकियों के बीच मुठभेड़ में तीन आतंकी मारे गए हैं। मुठभेड़ में किसी भी जवान के हताहत होने की कोई खबर नहीं है। आतंकियों के छिपे होने की खुफिया जानकारी मिलने के बाद सुरक्षा बलों ने कार्रवाई शुरू की। चारों तरफ से घिरने के बाद आतंकियों ने गोलियां चलाना शुरू कर दिया, जिसके बाद जवानों ने भी मोर्चा संभाला और तीन आतंकियों को ढेर कर दिया गया। जवानों के साथ मुठभेड़ में तीन आतंकी ढेर हुए हैं। आतंकियों के छिपे होने की खुफिया जानकारी मिली थी, जिसके बाद तीन आतंकियों को ढेर कर दिया गया है। वहीं दक्षिणी कश्मीर के कुलगाम जिले में आतंकियों ने रविवार की देर शाम पूर्व मंत्री और पीडीपी एमएलए अब्दुल मजीद पाडर के दमहाल हांजीपोरा स्थित आवास पर ग्रेनेड हमला किया है। ग्रेनेड घर के बाहरी हिस्सों में फटा है। धमाके से घर के कुछ खिड़की के शीशे भी टूट गए हैं। हालांकि किसी तरह के जानी नुकसान की कोई खबर नहीं है। पुलिस के मुताबिक आतंकियों ने सुरक्षा में तैनात सीआरपीएफ की 18वीं बटालियन के पोस्ट पर ग्रेनेड दागा था। धमाका इतना जोरदार था कि पूरे इलाके में धमाके की आवाज सुनी। घटना के तुरंत बाद सुरक्षा बलों ने पूरे इलाके की घेराबंदी कर आतंकियों की तलाश शुरू कर दी है। वहीं हमले के बाद इलाके में दहशत का माहौल भी बना हुआ है। इस घटना के बारे में एसएसपी कुलगाम ने कहा है कि मामले की जांच जारी है। तो जवानों ने मोर्चा संभाला है, ग्रेनेड फेंका गया है जिसकी खुफिया जानकारी मिली थी और ग्रेनेड फेंकने से पूरे इलाके में डर का माहौल बना हुआ है। और जब ग्रेनेड फटा तो कुछ घर की खिड़कियां टूटी, कांच टूटे और लोगों में दहशत का माहौल है। आतंकी हमला ये हुआ है, ग्रेनेड फेंका गया है और ग्रेनेड जब फटा तो इलाके में उसकी गूंज सुनाई दी, जिसके बाद इलाके में फिलहाल डर का माहौल है। उसके बाद सुरक्षा बलों ने इलाके की घेराबंदी कर दी है और जांच जो है लगातार जारी है। ज्यादा जानकारी के लिए हमारे संवाददाता जम्मू से दिनेश सुदन फोन लाइन पर जुड़ चुके हैं। दिनेश, क्या कुछ अपडेट है?
इंफॉर्मेशन मिली थी कि वहाँ से दो से तीन आतंकवादी जो है वहाँ पे छुपे हो सकते हैं। उसी के उसी के यहाँ पर वहाँ पे जो है सर्च ऑपरेशन चलाया गया, जिसके बाद जो है वहाँ पे तीन आतंकवादियों को वहाँ पे ढेर किया गया है, जिनके पास से ए के फोर्टी सेवन राइफल और भारी मात्रा में जो है गोला बारूद भी बरामद किया गया है।
जी।
जी।
तो इलाके की अगर बात की जाए तो कैसा माहौल है इसके बाद?
जी, आपको बता दें कि जो तीन आतंकवादी मारे गए हैं उसके बाद जो है माहौल वहाँ पे काफी तनावपूर्ण बन गया है और जिसके बाद जो है वहाँ पे प्रशासन की ओर से रेल सेवा को भी वहाँ पे स्थगित कर दिया गया है। फिलहाल जो स्थिति वहाँ पे नियंत्रण पे है। फिलहाल जो है तीनों आतंकवादियों को मा, मार गिराया गया है और उनसे जो, जो भी हथियार वगैरह थे वो रिकवर कर लिए गए हैं और जो जा, जा, जांची जांच अभी जो जांच की जा रही है ये किस आतंकी संगठन से ताल्लुक रखते थे।
जी।
जी।
हाँ दिनेश, पूरी घटना के बाद एसएसपी कुलगाम का क्या कुछ कहना है, उसकी उनकी अगर बात की जाए तो?
जी, अभी इस बारे में तो ऑफिशियली बयान अभी तक हमारे पास नहीं पहुंचा है। फिलहाल जो है जो सूत्रों के हवाले से खबरें मिलती है यही बताया जा रहा है कि तीन आतंकवादी थे जिन्हें वहां पे फिलहाल मार गिराया गया है और उनसे जो हथियार भी बरामद किए गए।
जी। चलिए, बहुत बहुत शुक्रिया दिनेश तमाम अपडेट के लिए। तो पुलिस के मुताबिक आतंकियों ने सुरक्षा में तैनात सीआरपीएफ की 18वीं बटालियन के पोस्ट पर ग्रेनेड दागा था और धमाका इतना जोरदार था कि पूरे इलाके में धमाके की आवाज सुनाई दी। और फिलहाल घटना के तुरंत बाद सुरक्षा बलों ने पूरे इलाके की घेराबंदी कर दी है। सर्च ऑपरेशन उनकी तरफ से लगातार जारी है और इलाके में डर का माहौल बना हुआ है।